Hello guys, welcome to study power और मैं विकास दोस्तों यहाँ पे आज बात करने वाले हैं Cbse Junior assistant के नॉर्मलाइजेशन फार्मूले के बारे में। तो गाइस, इसका जो ऑफिशियल फार्मूला जो यूज करेगा सीबीएसई यहाँ पर, तो वो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि शिफ्ट वाइज जो है किसको कितने नंबर मिल सकते हैं नॉर्मलाइजेशन के बाद। तो यहाँ पर बात करने वाले हैं और इसके साथ साथ कौन सी शिफ्ट कठिन थी सबसे ज़्यादा और किस शिफ्ट को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो गाइस, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर देख सकते हैं, नीचे एक ऑप्शन दिया हुआ है cbse रिक्रूटमेंट 2019 नॉर्मलाइजेशन फार्मूला। तो इसको यहाँ पर क्लिक करके हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो ऑलरेडी हमने डाउनलोड कर रखा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो फार्मूला अगर हम ओपन करके आपको दिखाते हैं किस तरीके से आपके जो है परीक्षा में यूज होने वाला है। तो मैं सबसे पहले क्लियर करना चाहूँगा कि for the post of junior assistant, यानी कि केवल जो केवल जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट थी उन्हीं में ये फार्मूला जो यूज होने वाला है। इसमें देख सकते हैं S N is equal to S two upon S one bracket close, उसके बाद इंटू एक्स माइनस, और यहाँ पे एक्स या फिर एस टू की वैल्यू यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर एस टू का मतलब यहाँ पे रखा जाता है तो उन्होंने कि highest average score taken as the base for normalization, ये रहेगा आपका शिफ्ट वाइज, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एस वन की बात करते हैं तो ये रहेगा standard deviation for the corresponding shift to be scale to S two. उसके बाद एक्स की बात करते हैं तो यहाँ पर रहेगा raw score of a candidate, और एक्स ए वी की अगर बात करते हैं simple average of the shift रहेगा, और उसके बाद जो वाई ए वी रहेगा वो रहेगा average corresponding to shift with the highest average taken as base for normalization. तो गाइस यहाँ पर हम थोड़ा सा अगर बात कर लेते हैं इसके नंबर की। देखिए जो नॉर्मलाइजेशन होता है तो इसमें प्रोसेस ये होती है कि सबसे जो कठिन शिफ्ट होती है उसको यहाँ पर सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और इजी शिफ्ट वाले को यहाँ पर बहुत ही माइन्यूट यानी बहुत ही कम फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिलता है। तो गाइस यहाँ पे बात करते हैं अगर यहाँ की सबसे पहला जो एग्जाम हुआ था फर्स्ट शिफ्ट वाले का, वो मेरे हिसाब से सबसे ज़्यादा कठिन थी, और उसके बाद जो यहाँ पर सेकंड शिफ्ट थी वो थोड़ा आसान थी, और उसके बाद जो दूसरे दिन भी एग्ज़ाम हुए थे उनकी भी यहाँ पर शिफ्ट जो थी बहुत ही मॉडरेट पूछी गई थी। तो यहाँ पर सबसे कठिन जो शिफ्ट है वो आपको बताना है, क्योंकि मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो आप नीचे कमेंट करके बताइए कि किसकी कौन सी शिफ्ट जो है सबसे कठिन थी और कौन सी शिफ्ट सबसे इजी थी। तो शिफ्ट वाइज जो है आपको दो से तीन नंबर का फ़ायदा हो सकता है। अगर आपकी शिफ्ट सबसे कठिन थी तो उसमें आपको तीन से चार नंबर का फ़ायदा हो सकता है, और मॉडरेट थी तो उसमें दो तीन नंबर का, और अगर इजी शिफ्ट थी तो उसमें फ़ायदा नहीं भी हो सकता है और वहाँ पर एक दो नंबर फ़ायदा देखने को भी मिल सकता है। तो ये फार्मूला जो है आपका वो यूज होने वाला है, और हम वेट कर रहे हैं आपके कमेंट का कि कौन सी शिफ्ट जो थी आपके हिसाब से सबसे कठिन थी। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.